हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे सेक्टर के दो स्टॉक के बारे में, यानी कि आईआरएफसी और आरवीएनएल के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे और देखेंगे कि इनके क्वार्टर फोर के नंबर्स या रिजल्ट्स कब आएंगे, उसमें आपको कोई कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, नंबर्स कैसे रह सकते हैं। हाल फिलहाल में एक बहुत बड़े ऑर्डर की भी न्यूज़ निकल के आई है, वो ऑर्डर आईआरएफसी के लिए है कि आरवीएनएल के लिए है कि दोनों को ही बेनिफिट करेगा, ये भी हम यहाँ से देखने वाले हैं। और इन दोनों स्टॉक में से अगर आपको बाइंग करनी है तो किस में कर सकते हैं और यहाँ पे पीरियड जो है वो कितना रहेगा, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म या फिर मीडियम टर्म का, इन सारी चीज़ों पर डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बात स्टार्ट करेंगे यहाँ पे आईआरएफसी से। आईआरएफसी की क्लोजिंग अगर आप देखोगे तो देखो कल तो मार्केट क्लोज था, तो परसों जो क्लोजिंग हुई है वो आपको यहाँ पे पॉजिटिव साइड पर देखने को मिली है। इवन दो उतना बड़ा मूवमेंट नहीं था, करीबन आधे परसेंट का ही मूवमेंट था। सत्ताईस रुपये पचास पैसे पर जो है वो शेयर की क्लोजिंग देखने को मिली है और पिछले छः महीने में उनतीस परसेंट के आपको पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। अब इसका आईपीओ जो आया था वो छब्बीस रुपए के इशू प्राइस पर आया था। उसके बाद जो शेयर है वो कॉन्टिन्यूसली आपको डाउन साइड मूवमेंट दिखाया, अट्ठारह रुपए तक भी ये शेयर आपको जाते हुए नजर आया। एक टाइम पे फिर इसमें मूवमेंट जब बना तो थर्टी सेवन रुपीज़ तक भी ये शेयर जा चुका है। तो इसका मतलब ये है कि मूवमेंटम तो बन सकता है इस शेयर के अंदर, पोटेंशियल भी बहुत ज़्यादा है। जस्ट यहाँ पे कुछ जो चीज़ें हैं वो रिक्वायर्ड है, वो मैं आपको एक एक करके आगे बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे कि कुछ जो है वो ऑर्डर्स निकल के आ रहे हैं, जिसमें अगर आप देखो तो यहाँ पे बताया गया है BHEL led consortium backs order to supply 80 sleeper class Vande Bharat trains worth over 9600 crore। यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो क्या न्यूज़ निकल के आ रही है कि करीबन करीबन 80 स्लीपर क्लास वंदे भारत ट्रेन्स जो है वो आने वाली हैं, उसकी सप्लाई होने वाली है और इस पूरे जो सिनेरियो का प्राइस रहेगा वो रहेगा छियानवे सौ करोड़, यानी कि नाइन्टी सिक्स हंड्रेड करोड़ का जो टोटल अमाउंट है वो देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे ये जो न्यूज़ है वो बेसिकली है आईआरएफसी के लिए, क्योंकि ये जो पूरी फाइनेंसिंग होगी वो होगी आईआरएफसी की तरफ से। और यहाँ से आपको ये चीज़ पता चलेगी कि जो कंपनी है उसके पास जो ये प्रोजेक्ट आया है वो काफ़ी हद तक हेल्प करने वाला है आने वाले टाइम के अंदर अंदर। फिर अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो देख पा रहे होगे कि state owned steel maker RINL is aiming to produce 55,000 wheels in the current financial year to meet the demand from Indian Railways। यानी कि अगर आप देखोगे तो सीएमडी अतुल भट्ट की तरफ से बयान निकल के आया है कि आरआईएनएल जो कि आपको स्टेट ओन्ड स्टील मेकर नज़र आते हैं, कंपनी नज़र आती है, जो यहाँ पे करीबन पचपन हज़ार फिफ्टी फाइव थाउजेंड व्हील्स जो हैं वो इस फाइनेंशियल ईयर में बनाने का एम कर रहे हैं, सो that यहाँ पे जो भी टारगेट्स हैं वो अचीव हो जाए, जो डिमांड है वो अचीव हो जाए। इससे आपको ये पता चलेगा कि इंडियन रेलवे जो सेक्टर है वो काफ़ी हद तक बड़ा परफॉर्मेंस दिखाने वाला है इस साल में, और जो टारगेट्स हैं, जो डिमांड है वो बहुत ही ज़्यादा हाई नज़र आती है। आप यहाँ पर देखो, Rashtriya Ispat Nigam limited has set up a forged wheel plant at Lalganj in Uttar Pradesh, जिसकी कॉस्टिंग करीबन 2350 करोड़ की निकल के आती है और ये करीबन एक लाख फोर्ज्ड व्हील जो है वो पर एनम, यानी कि एक साल में एक लाख व्हील्स जो है वो बनाने की कैपेसिटी रखता है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी कि आखिर यहाँ से जो मोमेंटम है बनाने के लिए ये जो इंफॉर्मेशंस हैं वो काफ़ी नज़र आती हैं। और बस एक चीज़ और इसमें अगर ऐड ऑन हो जाए जो कि निकल के आती है क्वार्टर फोर के नंबर्स, जिसमें अगर एक कोई भी यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शन अगर आईआरएफसी ने दिखा दिया तो मेरे ख्याल से जो सैंतीस रुपये के टारगेट है वो डेफिनेटली फिर से अचीव हो जाएंगे। जब यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शन की बात हुई है तो मैं आपको इनका प्रीवियस परफॉर्मेंस भी दिखा देता हूँ। कंपनी यहाँ पे ऐसा नहीं है कि डिविडेंड नहीं देती, कंपनी आपको अच्छा खासा डिविडेंड प्रोवाइड कराती है, करीबन पाँच से छः परसेंट के आसपास की डिविडेंड यील्ड नज़र आती है, जिसमें 2021 में दो बार यहाँ पे आपको डिविडेंड देखने को मिला है, 2022 में दो बार डिविडेंड देखने को मिला है और 2023 का करीबन करीबन यहाँ पे फोर्थ मंथ चल रहा है। तो डेफिनेटली मेरे ख्याल से पहले डिविडेंड का अनाउंसमेंट इस क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में देखने को मिल सकता है। और अमाउंट कितना रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पे देखो एवरेज की बात करते हैं, कोई हाई फाई बात नहीं करेंगे, कोई ऐसी बात नहीं करेंगे जिसका कोई मतलब ही ना हो, जस्ट फेकम फाकी वाला सिस्टम नहीं है। आप यहाँ पे देखो 2021 में एक रुपये पाँच पैसे के आसपास का डिविडेंड अनाउंस हुआ था, फिर 77 पैसे का, यानी कि अगर एवरेज करोगे तो करीबन वही 80-90 पैसे के आसपास निकल के आता है। फिर अगर हम यहाँ पे बात करें 2022 में तिरसठ पैसे का और 80 पैसे का, यानी कि करीबन करीबन 70 पैसे के आसपास का एवरेज है। तो दोनों में ही अगर आप देखो तो 80 पैसे 70 पैसे के आसपास का एवरेज जो है वो डिविडेंड निकल के आता है। लेकिन यहाँ पे इस बारी क्या हो सकता है, आपको एक रुपये के आसपास या फिर 90 पैसे के आसपास का जो डिविडेंड है वो मिल सकता है, यानी कि पॉइंट नाइन जीरो या फिर वन रुपये का जो डिविडेंड है वो इस बारी आपको देखने को मिल सकता है। जो एवरेजिंग होगी वो आपको नेक्स्ट क्वार्टर में देखने को मिल जाएगी। तो इतनी एक्सपेक्टेशन हम यहाँ पे रख के चल सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस क्वार्टर में भी आईआरएफसी ने कोई भी कॉर्पोरेट एक्शन नहीं दिखाया था। तो इस बारी बहुत ज़्यादा उम्मीदें नजर आती हैं कि आईआरएफसी बहुत अच्छा खासा डिविडेंड अपने शेयर होल्डर को दे देगा पहला।
अब बात करते हैं आरवीएनएल के बारे में। आरवीएनएल एक ऐसा स्टॉक है जो कि कॉन्टिन्यूसली ग्रो कर रहा है। अगर थर्सडे को भी देखते हो 1.10% का मूवमेंट था। फिर अगर हम यहाँ पे बात करें तो पिछले छः महीने में 94-95% के रिटर्न्स हैं। ये लगभग 100% के आसपास आपको देखने को मिलते हैं पिछले छः महीने में। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक न्यूज़ निकल के आई है कि राजस्थान की पहली वंदे भारत ट्रेन जो है वो आपको ये जो पर्टिकुलर न्यूज़ जिस दिन निकल के आई है उस दिन आप पे चलती हुए नज़र आ सकती थी और ये हुआ भी है। अब जो वंदे भारत ट्रेन्स का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, जो वंदे भारत ट्रेन्स के बनाने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है वो मिला है यहाँ पे आरवीएनएल को। इन्होंने सबसे कम बोली लगाई थी। उसके बाद और भी बहुत सारे इनके पास प्रोजेक्ट्स आए हैं, गुजरात मेट्रो का, और भी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सरकार की तरफ से एनएचएआई की तरफ से भी बड़ा जो ऑफर है इनको मिला है कॉन्ट्रैक्ट का। तो यहाँ भी अगर आप देखते हो तो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नज़र आती हैं, जिसकी वजह से आपको ये जो स्टॉक है आने वाले टाइम में जो है वो बेहतरीन परफॉर्म करते हुए नज़र आ सकता है। बाकी चीज़ें तो आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे होगे, लेकिन अब यहाँ पे जो कंक्लूजन निकलता है कि आखिर इन दोनों स्टॉक में से हमें बाई करना हो तो कौन सा करना चाहिए या फिर दोनों में बाई करनी चाहिए। तो सबसे पहला आता है आईआरएफसी। आईआरएफसी उन्हीं लोगों को यहाँ पे बाइंग करना चाहिए जो कि थोड़े पेशेंस लेवल जिसका सही है, यानी कि जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके, ऐसा नहीं है कि हर दिन अपना पोर्टफोलियो देख रहे हैं और यहाँ पे इन्वेस्ट करके थोड़ा टाइम ड्यूरेशन उसको प्रोवाइड कराते हैं। तो डेफिनेटली ऐसे लोगों के लिए आईआरएफसी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एफडी से बेटर रिटर्न्स हैं, आपको डिविडेंड यील्ड भी अच्छी मिलती है और आने वाले टाइम में इसका ओवरऑल व्यू पॉइंट भी अच्छा ही नज़र आ रहा है। आरवीएनएल उन, उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल है जो कि अपनी स्ट्रेटजी एक दो महीने में चेंज करते रहते हैं, क्योंकि ये स्टॉक जो है वो आपको एक दो महीने में भी बहुत अच्छे रिटर्न्स प्रोवाइड कराता है। लेकिन कंडीशन ये है कि मार्केट में अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ आई तो डेफिनेटली इसमें फ्लक्चुएशन नेगेटिव साइड पे भी ज़्यादा होगी, यानी स्टैंडर्ड डेविएशन आपको इसका बहुत ज़्यादा नज़र आता है। तो chances of returns are very high, लेकिन रिस्क भी थोड़ा सा आईआरएफसी के कंपैरिजन में बढ़ जाता है। लेकिन हाँ, ओवरऑल अभी जो कंपनी की पोजीशन है बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और साथ के साथ क्वार्टर फोर के नंबर्स में भी ये पता चल जाएगा। तो ये वीडियो में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।